सो चलिए गाइस, आज का हमारा टॉपिक है हमें हेलो एल्केन बनानी है अल्कोहल के थ्रू। सबसे पहले हम लोग विजुअलाइज करने की कोशिश करेंगे हमने करना क्या है, और फिर हम सोचेंगे हम इसको करेंगे कैसे। ये प्रोसेस अगर आपके दिमाग में चलता रहेगा तो आपको बड़ी आसानी होगी केमिकल रिएक्शंस को याद करने में। समझ में आता है? तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे। मैं चाहता तो आपको केमिकल रिएक्शन सीधे भी लिखा सकता था, देखिए लिख लीजिए, लेकिन विजुअलाइज करके लिखोगे तो आसानी से याद हो जाएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, देखिए मैकेनिज्म हर एक केमिकल रिएक्शन की होती है, समझ में आता है, लेकिन अगर हर एक केमिकल रिएक्शन की मैकेनिज्म अगर आप याद करने बैठ जाओ और देखने बैठ जाओ, ठीक है, तो उससे आपकी जो ऑर्गेनिक chemistry है ना उसको पूरा होने में तीन साल लगेंगे। तो हम लोग उनकी मैकेनिज्म करेंगे जिनकी मैकेनिज्म लिटरली बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड है, जैसे कि लास्ट दोनों मेथड में मैंने मैकेनिज्म बताई है आपको, समझ में आता है। सो आगे जो केमिकल रिएक्शंस है ना, क्योंकि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको सीधे ये दिया होगा कि यहां पर ये है, यहां से क्या बनेगा। बहुत सारी ऐसी केमिकल रिएक्शन है जिसको विजुअलाइज करके सीधे रिजल्ट निकाला जा सकता है, आता है समझ में। और आपके सिलेबस में भी सभी की मैकेनिज्म नहीं है, और इन इनफैक्ट सभी की मैकेनिज्म हमें करने की जरूरत भी नहीं है। तो बड़े ध्यान से समझिएगा कि हमें कहां कहां सीधे याद करना है, और वो याद हो भी जाती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, दिमाग चलता है, आसानी से होगी। लेकिन कहां कहां हमें मैकेनिज्म की जरूरत पड़ती है तो वहां पर आपको मैकेनिज्म कराऊंगा। हर जगह मैकेनिज्म की जरूरत पड़ती ही नहीं है, इसलिए आप, आप लोग ध्यान रखिए, मुझे तो सिर्फ chemistry पढ़ाना है, आपको तीनों सब्जेक्ट से डील करना है। तो आप ऐसा मत कर लीजिएगा कि अपने दिमाग को भरे जा रहे हैं कंटिन्यूसली, उससे आपको दिक्कत होगी। तो हमें पीएचडी नहीं करनी है। हमारा सबसे पहला टारगेट क्या है कि हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन निकले, that is so much important. और अगर वो निकल पा रहे हैं तो इसका मतलब हमारी थ्योरी प्रॉपर है, हमें उससे ज्यादा पढ़ना नहीं है। समझ में आता है? जो सिलेबस में मैकेनिज्म है वो आपको मैं जरूर कराऊंगा। तो चलिए सो फाइनली इस मैसेज के साथ आगे बढ़ते हैं। हमारा आज का काम क्या है, सबसे पहले हम लोग उसको विजुअलाइज करते हैं, क्लियर होता है? तो जरा ध्यान से उसको देखिए, और ये बहुत आसान है। देखिए सबसे पहले हमें करना क्या है, अल्कोहल के थ्रू हेलो एल्केन बनानी है। तो देखिए अल्कोहल मतलब, क्योंकि हेलो एल्केन बनानी है तो हमें एल्काइल ग्रुप ही लेना पड़ेगा, एल्काइल हैलाइड बनानी है तो यहां पर एल्काइल ग्रुप, समझ में आता है। और यहां से इसको अल्कोहल कैसे दिखाओगे, आर से यहां पर अगर OH में लगा दूं तो ये बन गया जी अल्कोहल, समझ में आता है। तो ये अल्कोहल हो गया जिसमें आर एल्काइल ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा है। एल्काइल का मतलब C H three methyl, C two H five, इसको बोलते हैं ethyl. Now these are called alkyl, समझ में आता है, हेलो एल्केन बनानी है। चलिए सो फाइनली आर एच को आपको किसमें कन्वर्ट करना है, जरा सोचिए। So we need a product that is haloalkane, यानी कि एल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट करना है। ये अल्कोहल को एल्काइल हैलाइड में अब कन्वर्ट करना है, तो जरा सोचिए कि काम करेंगे कैसे। आपको OH को यहां से हटाना है और कैसे भी X यानी कि हेलोजन को यहां पर लगा देना है। सवाल है कि X लगेगा कैसे, ये काम करेगा कौन? तो देखिए ये काम जो है तीन तरीके से पॉसिबल है, ध्यान से उसको देखिएगा। देखिए सबसे पहले, सबसे पहला काम, ये काम कौन कर सकता है, ये कर सकते हैं जी हाइड्रोजन हैलाइड्स।
कौन कर सकते हैं? अगर आप इनकी रिएक्शन किनसे कराओ, हाइड्रोजन हैलाइड से कराओ, तो हाइड्रोजन हैलाइड्स ये काम कर सकते हैं। हाइड्रोजन हैलाइड्स का मतलब क्या होता है? HX, इनको हाइड्रोजन हैलाइड्स बोलते हैं, ठीक है, जैसे कि HCl, HBr, HI, HF बोलते हैं ना। सो फाइनली हाइड्रोजन हैलाइड के थ्रू काम हो सकता है। कैसे होता है मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं, बट ध्यान से उसको देखिए। एक और बात बता देता हूं, यहां एरो के इस तरफ यानी कि जो रिएक्टेंट लिखे जाते हैं वो दो तरह के होते हैं। पहला तो सबस्ट्रेट, इसको बोलते हैं जी सबस्ट्रेट, जिसपे अटैक होगा। Now this is called substrate, ठीक है, जिसपे अटैक होगा। क्लियर होता है? मेन ऑर्गेनिक कंपाउंड को हम लोग सबस्ट्रेट बोलते हैं, जिसको नहीं पता मैं बता देता हूं। और जो इस पे अटैक करने जाएगा उसको रीएजेंट बोलते हैं। Now this is called reagent. तो हमें यह ढूंढना है कि फाइनली रीएजेंट कौन है। Now this is called reagent. आता है सबको समझ में? बहुत इंपॉर्टेंट है। So finally we want to find out कि रीएजेंट कौन है जो इस सबस्ट्रेट पे जाके अटैक करेगा और फाइनली ये वाला प्रोडक्ट देगा। बात सबको समझ में आती है? तो पहला तो हमने ढूंढ लिया एच एक्स, क्लियर होता है। दूसरा ये काम कौन कर सकता है? दूसरा ये काम कर सकता है फॉस्फोरस हैलाइड्स, ठीक है। फॉस्फोरस बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देखिएगा। फॉस्फोरस के हैलाइड्स, ठीक है। फॉस्फोरस हैलाइड्स कौन से होते हैं, पढ़े होंगे आपने। एक तो यहां पर PX3 और दो तरह के हैलाइड बनाता है phosphorus, PX3 and PX5, ये तो पढ़े होंगे ना तुम लोग, बहुत ही आसान है। PX3 and PX5, उससे ये कंपाउंड, ये आप कंपाउंड बना सकते हो, ये डिजायर्ड प्रोडक्ट आपको मिल सकता है। कैसे मिलेगा आपको बताता हूं। और तीसरा एक काम आप करा सकते हो स्पेशली RCl के केस में, if you want to make RCl, उसके केस में स्पेशली आपको थायोनिल क्लोराइड का इस्तेमाल कर सकते हो। किसका इस्तेमाल कर सकते हो? थायोनिल, थायोनिल क्लोराइड का इस्तेमाल किया जा सकता है। नोट्स को ध्यान से बनाइएगा, जिसका फॉर्मूला होता है SOCl2, ठीक है। तो यहां पे RCl बना सकते हो सिर्फ, इसके अलावा कुछ नहीं बना सकते हो। ऐसा कि हर मेथड से हर चीज नहीं बनती है, उसके भी कंस्ट्रेंट्स हैं, तो आप ध्यान रख-, ध्यान रखिएगा, जहां जो प्रोडक्ट मैं बना रहा हूं उसमें भी कंस्ट्रेंट्स होंगे, तो मैं आपको लिखाते जाऊंगा, so don't worry about it. लेकिन हमारे पास तीन तरीके हैं जिससे आप क्या बना सकते हैं, हेलो एल्केन। क्लियर होता है, ध्यान रखिएगा। तो चलिए इन तीनों मेथड को एक एक करके पढ़ते हैं जिससे आपको क्लैरिटी आएगी। चलिए सबसे पहले हम लोग ये काम किसके थ्रू कर रहे हैं, HX के थ्रू। सो बाय HX, ठीक है, हाइड्रोजन हैलाइड कहते हैं। अब देखिए HX के थ्रू जब ये काम कर रहे होते हो कि हमें वहां पर कोई ना कोई कैटलिस्ट चाहिए रहता है, ये ध्यान रखिएगा, कैटलिस्ट चाहिए रहता है। अच्छा एक और बात, यहां पर कई बार बच्चे सवाल पूछते हैं कि सर यहां पर HX में तो HCl, HBr, HI, HF कुछ भी हो सकता है, तो उनका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा? So finally order of rate of reaction with respect to HX, तो पहले सबसे पहले यही लिखवा देता हूं, this is order of rate of reaction with respect to HX।
क्योंकि एच एक्स तो कुछ भी हो सकता है ना, तो खुद से दिमाग लगाइए। ये है order of rate of reaction with respect to H X. देखिए यहां पर होगा कुछ यूं कि आपको एच से एक्स को अलग करना होगा, दिमाग लगाने की कोशिश करिए। आप चाहते हो कि एक्स एच आसानी से अपना बॉन्ड को क्लीव कर ले, तोड़ ले, तो सबसे आसानी से बॉन्ड कौन सा टूटेगा? जो बॉन्ड की लेंथ सबसे ज्यादा होगी। सबसे ज्यादा बॉन्ड की लेंथ कहां होती है? एच आई में। वी ऑल नो आई जो हमारे पास एलिमेंट है वो बहुत बड़ा होता है, उसकी साइज बहुत बड़ा होता है, जानते हो ना, साइज बड़ी है तो यहां पर ये जो लेंथ होगा बॉन्ड का वो भी बहुत बड़ा होगा, और जो बॉन्ड की लेंथ अगर बड़ी हो तो उसको तोड़ना आसान होता है। तो खुद से सोचिए कि इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी, यस और नो? समझ में आ गया लॉजिक क्या है? क्योंकि इसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा है तो इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी। यहां पर order of rate of reaction H I के केस में सबसे ज्यादा होगा। फिर उसके बाद किसका नंबर आएगा? बहुत सिंपल लॉजिक है, एच बी आर. फिर किसका नंबर आएगा? H C L. तो लीस्ट कौन है? H F. ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये चीज आपने पकड़ ली तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर एच एफ के केस में लीस्ट रिएक्टिविटी है, इसका मतलब आर एफ बनाने में तकलीफ होती है। क्लियर होता है सब लोगों को ये पहली चीज, ठीक है। अच्छा, ये तो आपने order of rate of reaction with respect to reagent, ये हमारा रिएजेंट था, यस और नो। अब ये सवाल इसमें भी पूछा जा सकता है, कैसा? Order of rate of reaction, ठीक है, with respect to substrate, with respect to substrate. अब हमारा सबस्ट्रेट कौन है? अल्कोहल, आर ओ एच के रिस्पेक्ट में, यस और नो। तो वहां पर मैं आपको यह भी चीज क्लियर कर देता हूं कि यहां पर अगर आप ऑर्डर लगाने जाओगे तो यहां पर थ्री डिग्री अल्कोहल सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा, फिर टू डिग्री और फिर वन डिग्री। क्लियर होता है? अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री डिग्री अल्कोहल का मतलब क्या है, जिसको नहीं पता मैं यहां लिख देता हूं। थ्री डिग्री अल्कोहल का मतलब है जी ये कि जिस कार्बन से OH जुड़ा हो वो खुद तीन कार्बन से जुड़ा हो। ये ध्यान से इसको देखिए, उसको हम लोग थ्री डिग्री अल्कोहल बोलते हैं। Now this is three degree alcohol. ये बहुत आसान है, जहां पर थ्री डिग्री लिखा हो इसका मतलब जो आपका मेन ग्रुप वाला कार्बन है, मेन ग्रुप का कार्बन वो खुद तीन कार्बन से जुड़ा है। हर बार चीज तो सेम ही है, तो आपको घबराना नहीं है, हर हर बार चीज सेम ही होती है। अच्छा, दूसरा यहां पर क्या हो रहा है, अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहां पर जब हम मैकेनिज्म को गौर करेंगे तो वहां पर कार्बोकैटायन यहां पर जनरेट हो रहा होगा, क्योंकि कार्बोकैटायन के केस में ही ऐसा होता था। रेडिकल वाला केस नहीं, क्योंकि यहां पर एच न्यू इस्तेमाल नहीं कर रहे हो। रेडिकल की केस कब आती है? जब सनलाइट आप लोग यूज करते हो। यहां कोई सनलाइट का इस्तेमाल नहीं होने वाला है, don't worry. तो इसका मतलब यहां कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट की तरह जनरेट होंगे, तो वहां पर थ्री डिग्री की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है, इसका मतलब थ्री डिग्री सबसे अच्छी यहां पर यह केमिकल रिएक्शन करके दिखाएगा।
अब ये चीज तो पहले से ही मालूम पड़ जाती है अगर आप ध्यान से सोचे तो। और वैसे भी जरा देखिए ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये इलेक्ट्रॉन लेके निकलेगा, तो इसके बाद यहां पर क्या बनेगा, प्लस। खुद से ही सोच लो, कई बार बच्चे सोच लेते जैसे सवाल आता है ना तो सर मैकेनिज्म बताइए। मैकेनिज्म एक बार आप देख लेना, आइडिया लगा दें, जैसे कि हमने एल्कीन्स के केस में देखा और यहां पर हेलोजिनेशन के केस में देखा था, तो एक बार मैकेनिज्म देखने से ना बहुत सारे की मैकेनिज्म तुम खुद से कर सकते हैं। अब जरा सोचिए यहां क्या हो रहा होगा, यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी ज्यादा तो इलेक्ट्रॉन लेके भागेगा, जिससे यहां कार्बोकेटाइन की जनरेशन होगी। तो हमें साफ पता लग रहा है कि यहां कार्बोकेटाइन बनेगा। अब कार्बोकेटाइन के केस में थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, इसका मतलब इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी। सबको समझ में आ गया? तो ये सवाल है। और एक और बात, मैं बार बार इस चीज पे क्यों एम्फेसाइज कर रहा हूं, बच्चे ने पूछा कि सर यहां पर इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है तो ये आगे, यही आगे जाएगा, जिसकी स्टेबिलिटी नहीं है वो तो पीछे की तरफ जाएगा। अब जरा सोचिए कि यहां पर एक सीढ़ी टूटी हुई है, तब टूटी हुई है इसका मतलब वो स्टेबल नहीं है, तो तुम क्या आगे जा पाओगे? नहीं। अगर कोई सीढ़ी मजबूत है तभी तो तुम आगे जा पाओगे, तो ये मजबूत है तब हम केमिकल रिएक्शन कर पा रहे हैं। अच्छा, टू डिग्री का क्या मतलब है? जब कार्बन के साथ क्या हो, सिर्फ दो मिथाइल ग्रुप या दो कार्बन अटैच हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टू डिग्री। देखिए दो ही कार्बन लगाए हैं मैंने। और वन डिग्री किसको बोलेंगे? बहुत आसान है, जहां पर सिर्फ एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा हो और बाकी दोनों क्या हो, hydrogen. So now this is one degree, और ये यहां पर ऑर्डर रहेगा। क्लियर होता है सब लोगों को? Three degree, two degree, one degree. तो ये हमने ऑर्डर भी बता दिया है। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद हम लोग फर्स्ट मेथड की तरफ चलते हैं कि हम लोग हाइड्रोजन हैलाइड से कैसे करेंगे। ले लीजिए फटाफट, चलिए। सो, चलिए गाइस, अब हम एक एक मेथड को यहां पर लेते हैं और उसके केमिकल रिएक्शन को देखते हैं, ठीक है। सो, चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला कौन था, HX के थ्रू। सो बाय HX, ध्यान से इसको देखेगा। HX में तो यहां पर X कुछ भी हो सकता है, तो एक एक करके पढ़ते हैं। सो, सबसे पहले देखते हैं बाय HCl, ठीक है, एक एक करके यहां पर डील करते हैं क्योंकि हर जगह कैटलिस्ट अलग होगा। मैंने आपसे कहा था, अगर नहीं बताया तो यहाँ HX के थ्रू हमें we need catalyst, यहां पर कैटलिस्ट की जरूरत पड़ती है या फिर डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ वाटर भी निकल रहा है बाहर। तो जरा ध्यान से इसको समझिएगा। HCl के केस में ये रिएक्शन कैसे होगा, बहुत आसान है। अगर हमने सपोज वन डिग्री यहां पर अल्कोहल लिया, ठीक है, क्योंकि रिएक्टिविटी अलग अलग होती है। वन डिग्री अल्कोहल का क्या मतलब है, C H three C H two, ठीक है, और यहां पर OH। जरा ध्यान से देखिए ये वन डिग्री क्यों है, क्योंकि यहां पर OH ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा है वो सिर्फ एक ही कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो ये वन डिग्री अल्कोहल हो गया, ठीक है। अब वन डिग्री अल्कोहल का रिएक्शन अगर हमने करवाया, जरा ध्यान से उसको देखिए, यहां पर मैंने लिख दिया जी HCl, HCl से रिएक्शन करा रहे हो तो आपको यहां पर एक यहां पर कैटलिस्ट की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है ZnCl2। ये डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट है जो कि इस बॉन्ड को तोड़ने में मदद, मदद करता है। कोई सवाल पूछे कि ZnCl2 क्यों डाला है, ये डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट है जो कि इस बॉन्ड को, कार्बन टू ऑक्सीजन बॉन्ड को तोड़ने में मदद करता है। क्लियर होता है? सो यहां पर आप लिखते जाइएगा, तो इसको तोड़ने में मदद कर रहा है, ये कैटलिस्ट है, पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अब देखिए बहुत आसान है, जरा चेक कीजिए। अगर आप इसकी रिएक्शन HCl से करवा रहे हैं तो होगा क्या, यहां से ये OH और यहां से ये H मिलके क्या बना लेंगे, पानी बना लेंगे।
और यहां पर ये जो बॉन्ड फ्री हुआ है तो उसकी जगह कौन ले लेगा, क्लोरीन। तो फाइनली यहां पर क्या बनेगा, मैं उसको यहां पर, यहां पर नहीं मैं नीचे लिख देता हूं। तो देखिए यहां पर सबसे पहले तो वाटर बाहर निकलेगा, H2O बाहर निकला, प्लस साथ में क्या बन रहा है आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट, वो कौन सा है, C H three C H two C L, ये बन गया। क्लियर होता है सब लोगों को। तो हमारी फर्स्ट केमिकल रिएक्शन हो गई और ये वन डिग्री के लिए बनाया, वन डिग्री अल्कोहल के लिए। क्लियर होता है सब लोगों को। चलिए अब हम बात करते हैं जी टू डिग्री। टू डिग्री केस में भी सिमिलर है, चाहे वन डिग्री लो टू डिग्री लो। यहां पर सपोज हमने टू डिग्री यहां पर ले लिया है जी अल्कोहल, ये लीजिए ये टू डिग्री अल्कोहल लिया, ठीक है। अब ये कार्बन जो है खुद दो कार्बन से जुड़ा हुआ है तो टू डिग्री हो गया। यहां पर एक हाइड्रोजन से वैलेंसी पूरा किया, एक दो तीन, और ये चौथा बॉन्ड और ये OH। टू डिग्री केस में भी अगर आपने HCl से रिएक्शन करवाया तो आपको ZnCl2 की प्रेजेंस जरूरी है। क्लियर होता है सब लोगों को। अगेन यहां से क्या होगा, यहां से वाटर बाहर निकलेगा देखिए, और ये Cl उसकी जगह ले लेगा जो बॉन्ड यहां से टूटा है। क्लियर होता है। सो फाइनली यहां पर क्या बनेगा, C C H three, अब सी एच थ्री, और यहां पर क्या होगा, H तो पहले से ही है, और यहां पर क्या बन जाएगा, लग जाएगा Cl। सबको समझ में आता है। तो इस तरह से टू डिग्री में भी हमारा काम हो गया, हमें कोई समस्या नहीं है। अब इसके लिए मैकेनिज्म की क्या जरूरत है, आप सीधे ही समझ पा रहे हैं। तीसरा देखिए, तीसरा अगर आपने थ्री डिग्री ले लिया तो थ्री डिग्री बहुत ज्यादा स्टेबल होता है, ठीक है, और वो कार्बोकैटायन आसानी से जनरेट कर लेता है, मतलब ये तोड़ना बॉन्ड आसान होगा, तो वहां पर आपको ZnCl2 की जरूरत ही पड़ती ही नहीं है। तो यहां पर आप रूम टेम्परेचर पर सीधे विदाउट ZnCl2 HCl से रिएक्शन करवा सकते हैं, no need of ZnCl2। ZnCl2 मैं लिख देता हूं कि उसकी कोई जरूरत नहीं है, क्रॉस लगा रहा हूं। क्लियर होता है, ध्यान से नोट्स बनाते रहिएगा। यहां पर क्रॉस लगा मतलब ZnCl2 की कोई जरूरत नहीं है। अब बड़ा आसान है, कुछ नहीं करना, यहां से वाटर बाहर निकाल दीजिए, Cl को उसकी जगह दे दीजिए। तो फाइनली यहां पर क्या बन रहा है, थ्री डिग्री, ठीक है, हेलो एल्केन तैयार हो गया है जी। ये लीजिए, अब इससे आसान क्या होगा, इजी है, तो HCl के थ्रू तो आसान ही था। क्लियर होता है सब लोगों को, देखिए बहुत आसान है। चलिए ना what about HBr। देखिए यहां पर सेकंड हम लोग लेते हैं HBr का केस देखते हैं। HBr के केस में क्या करना होता है। सो, HBr के केस में हमें ZnCl2 इनका इस्तेमाल नहीं करना, यहां पर हम लोगों को एक एसिड का इस्तेमाल करना होगा। अब ये चीजें आपको याद करनी है क्योंकि एक्सपेरिमेंटल थिंग है, बहुत ईजी है। यहां पर HBr के केस में आपको H2SO4 का इस्तेमाल करना, सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल करना होता है। क्लियर होता है। अब ये रिएक्शन दो तरह से पॉसिबल है, ध्यान से उसको देखिए। देखिए ये सबसे पहले तो आप क्या लो, यहाँ पे ROH alcohol लेना पड़ेगा, सबस्ट्रेट जिसपे आपको अटैक करवाना है, सही है। प्लस साथ में आपने क्या किया, यहां पर HBr लिया। अब है तो बहुत ही आसान, बस सिर्फ इतना ध्यान रखना था आपको कि यहां पर H2SO4 आपको लेना पड़ेगा। ये डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट होगा। आपको पता है डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट जो है बेसिकली यहां पर कौन कौन होते हैं, एक तो ZnCl2 और H2SO4, H3PO4 भी होता है। तो यहां पर H2SO4 का आपको इस्तेमाल करना है, ध्यान रखिएगा इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट है।
और यहां पर देखिए अब है कुछ नहीं, अगेन काम तो वही होगा। तो यहां से सबसे पहले आप पानी बाहर निकालिए जैसा कि वहां किया था, तो वाटर बाहर निकल गया और साथ में आरबीआर आपको मिल गया। Now this is RBr plus H two O. कितना आसान है, बहुत ही ईजी है। तो ये रिएक्शन हमारा हो गया। ये रिएक्शन एक और तरह से करा सकते हैं जो आपकी बुक्स में मेंशन्ड है। तो यहाँ पर आर ओ एच लीजिए प्लस आप यहाँ पर क्या लीजिए, के बी आर लीजिए, और प्लस आप में यहाँ पर क्या लेना है, H two S O four. वहां तो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा था, लेकिन यहाँ पर H two S O four participate करेगा और इस के को संभालेगा। अब देखिए यहां पर इसको याद करना कितना आसान है। What you need, R B R. तो सबसे पहले तो आपको आर बी आर मिल गया, सही है। प्लस यहां ध्यान से इसको देखिए, ये OH को एक H चाहिए, यस और नो, तब ताकि पानी का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाए। तो OH यहां से एक हाइड्रोजन लेगा तो क्या बन जाएगा, H2O। अब जरा सोचिए क्या क्या बच गया। एक हाइड्रोजन इसने लूज कर दिया तो यहां पर HSO4 है, H की जगह आप क्या लगाओगे, जो H इसने लूज किया है, आ, उसने क्या करा, एक H plus loose कर दिया, कर दिया ना इसने H plus, किसको दे दिया, इस OH माइनस को, दिखाई दे रहा है। तो फाइनली H plus की कोई जगह बनाओ, H plus की जगह कौन ले सकता है, K plus, क्योंकि यहां से K plus भी बचा हुआ है। तो यहां से लास्ट जो प्रोडक्ट इसके साथ बाई प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, KHSO4। अभी देखिए याद करना कितना आसान है, क्लियर होता है। यहाँ KHSO4 एक बाई प्रोडक्ट के तौर पे बाहर निकलेगा, तो यहां पर ये HBr के थ्रू हो गया। थर्ड रिएक्शन लेते हैं हम लोग, किसके लिए, HI। अब HI के केस में आपको H2SO4 भी इस्तेमाल नहीं करना है, ZnCl2 भी इस्तेमाल नहीं करना है। इसके लिए जो एसिड आप इस्तेमाल कर रहे हो वो है H3PO4। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देख लीजिए। आप ज्यादातर पूरी chemistry के अंदर मोस्ट सुटेबल HI, जब आपको आयोडीन जोड़ना होता है तो H3PO4 का इस्तेमाल करते हो, मोस्ट सुटेबल रिएजेंट है, जबकि Br के केस में H2SO4 suitable reagent होता है। क्लियर होता है सब लोगों को? तो सबकी अलग अलग जगह इंपॉर्टेंस है। इन चीजों को एम्फेसाइज अभी करोगे तो आगे आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, तो ध्यान से उसको देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से उसको देखो। मोस्ट सुटेबल इसके लिए ये है, तो करना कुछ नहीं है, वही ऊपर वाली रिएक्शन ही है, ROH plus HI, ठीक है। सो फाइनली इसका रिएक्शन कराया किसकी प्रेजेंस में, H3PO4, ठीक है। डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट है ये भी, अब कुछ नहीं करना, यहां से पानी बाहर निकाल दो, आर से आई जुड़ जाएगा, ठीक है, प्लस यहां से क्या निकलेगा, H2O बाहर निकल गया। बहुत इजी है, बहुत इजी है। अब देखिए अगर वो पार्टिसिपेट करता दिख, दिखाना है आपको तो ROH plus आपको रिएक्शन इसकी HI से करवानी नहीं है, इस बार आप KI से करवाइए, सेम रिएक्शन। देखिए आपने क्या KBr लिया था, यहाँ KI ले लीजिए। अब वहां H2SO4 लिया था, यहां कौन लेंगे आप, कौन सा लेंगे, H3PO4। अब देखिए सेम काम करना है जो ऊपर किया। सबसे पहले what you need, you need haloalkane. तो ये रहा एल्केन, एल्काइल चैन, और यहां पर ये रहा हेलोजन। तो सबसे पहले RI बनाओगे, यस और नो, प्लस यहां से वाटर बाहर निकालिए, ये OH पानी की फॉर्म में बाहर निकलेगा, तो ये OH यहां से एक हाइड्रोजन लेगा, तो क्या बनाएगा, H2O।
अब प्लस साथ में सोचिए क्या क्या बच गया, इसने हाइड्रोजन लूज कर दिया, के को अपने साथ चिपका लेगा, तो फाइनली क्या बनाएगा, K H two P O four. ये देखिए, ये बाई प्रोडक्ट के तौर पे बाहर निकलेगा। ये सिंपल केमिकल रिएक्शंस हैं। I think आपको समझ में आ गया होगा कि इस फॉर्म में कैसे बनाते हैं, सबको समझ में आ गया। सो ये आपके मेथड थे एच एक्स के थ्रू। अब हमें क्या पढ़ने हैं, कैसे हम फॉस्फोरस के हेलाइड के थ्रू बना सकते हैं और SOCl2 के थ्रू भी बना सकते हैं। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे चलेंगे, ले लीजिए। सो चलिए गाइस, अब बाकी दोनों मेथड भी देख लेते हैं फटाफट से, फॉस्फोरस हेलाइड के थ्रू एंड SOCl2 के थ्रू। तो देखिए बहुत आसान है, ध्यान से उसको देखिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल पहली रिएक्शन हम लोग देखते हैं फॉस्फोरस हेलाइड। फॉस्फोरस हेलाइड दो तरह के होते हैं, एक तो PCl3 यानी कि PX3 और एक PCl5 यानी कि PX5। मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ध्यान से उसको देखिएगा। मैं उनको जनरल में भी लिख देता हूँ, PX3 and PX5, ध्यान से इसको देखिएगा, ठीक है। आप X की जगह कुछ भी ले सकते हैं एक्सेप्ट फ्लोरीन, फ्लोरीन में दिक्कत आती है, तो ध्यान से उसको देखिए। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग PCl3 के केस में बात करते हैं, रिएक्शन कैसे होगी। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका रिएजेंट कौन है, अल्कोहल, हमने अल्कोहल ले लिया, ठीक है। अब यहां पर सबसे पहले आप इसको PCl3 से रिएक्ट करवाते हैं, ध्यान से इसको देखिए। अब यहां से आपको जो प्रोडक्ट बनेंगे वो याद कैसे रखना है वो इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सबसे पहले आप चाहते क्या है, यहां से खुद से सोचिए। हमको पता है PCl3 से यहां पर OH हटेगा, यहां पर Cl उसकी जगह लेगा, ये बात तो तय है, तो RCl बनना तो तय है, क्लियर होता है सब लोगों को। अब बस यहां पर इतने से ध्यान से देखना है, हमारे पास Cl कितने हैं, तीन। अगर मैं यहां पर तीन लगा दूं तो यहां पर देखिए RCl भी कितने निकलेंगे, तीन। ध्यान से इसको देखिए, Cl तीन है, तो यहां पर अगर मैंने यहां तीन लगा दिया तो RCl भी निकलेंगे तीन, तो यहां पर तीन R manage हो गए, तीन Cl भी मैनेज हो गए, हो गए ना। तो यहां पर तीन RCl निकल रहे हैं, ध्यान से उसको देखिएगा। ये ब्रैकेट लगाने की जरूरत पड़ती नहीं, लेकिन फिर भी मैंने लगा दिया ताकि आपको ध्यान रहे कि यहां पर तीन RCl निकल चुके हैं, ठीक है। तो अब क्या आगे करेंगे, अब क्या बच रहा है आपके पास, देखिए अब तीन ऑक्सीजन बच रहे हैं, तीन हाइड्रोजन बच रहे हैं और तीन आपके पास यहां पर एक फॉस्फोरस बच रहा है। तीन ऑक्सीजन, तीन हाइड्रोजन और एक फॉस्फोरस, उससे एक एसिड बना सकते हो। क्या बना सकते हो जरा सोचो, H3PO3, yes और नो, इसको क्या बोलते हैं, फॉस्फोरस एसिड। तो आपका ये बैलेंस हो गया, हो गया काम आपका, कुछ करना नहीं था। क्लियर होता है सब लोगों को। तो यहाँ फॉस्फोरस एसिड बाहर निकलता है। अब ये बहुत ईजी था, क्लियर होता है। अब मजे की बात, PCl3 तो एग्जिस्ट करता है लेकिन PBr3 और PI3 exist नहीं करते। तो उस केस में क्या करते हैं हम लोग, बहुत आसान है, आपको सिर्फ इतना लिखना होता है। देखिए क्योंकि ये सीधे फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करते तो आपको रेड फॉस्फोरस लेना होता है, ये भी आपके लिखा होगा, और यहां पर X2 लेना होता है। और यहां पर X2 क्या हो सकता है, ये X2 हो सकता है Br2 and I2। अब ध्यान से इसको देखिए, होता कुछ नहीं है, ये रेड फॉस्फोरस, ठीक है, इमीडिएटली X2 यानी कि Br2 और I2 से रिएक्ट करके क्या बनाता है, PBr3 और PI3, और कुछ नहीं है। ध्यान से उसको देखो, यहां पर अगर आपने रेड फॉस्फोरस की रिएक्शन आपने Br2 से करवाई तो वो तुरंत PBr2 PBr3 बना लेगा।
समझ में आता है? इसको बैलेंस कर लीजिएगा आप, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। यहां पर क्या करोगे, थ्री बाई टू लगा दो तो तीन हो गया ना अपने आप। सबको समझ में आता है? पीबीआर थ्री बनेगा, बाकी रिएक्शन सेम ही है, सेम, कोई फर्क नहीं है। क्लियर होता है? तो जब आपको रेड फॉस्फोरस और X2 लिखा दिख जाए और X2, Br2 और I2 कुछ भी हो सकता है, तो आप टेंशन नहीं लेना, सेम ही रिएक्शन है। सिर्फ यहां पर इनडायरेक्ट वे से, मतलब इमीडिएटली आप रेड फॉस्फोरस और हेलोजन की रिएक्शन करा के आप PBr3 की फॉर्मेशन कर रहे हो। सबको समझ में आता है? सिर्फ इतना सा स्ट्रेट फॉरवर्ड मतलब है इसका। तो आपको घबराना नहीं है, ये देख के आप कहीं टेंशन में आ जाओ कि ये क्या है, तो कुछ नहीं है, सेम ही रिएक्शन। क्लियर होता है सब लोगों को? आपकी बुक में मेंशन भी है। और यहां से आपके सीधे क्या बनेगा, आर एक्स बनेगा, और एक्स की जगह क्या होगा, मैंने यहां पर मेंशन कर रखा है। सबको समझ में आता है? बस ये आपको इमीडिएटली कराना होता है क्योंकि वो स्टेबल नहीं होता, ये स्टेबली आपको मिल जाता है, इसलिए आप इसको सीधे करवाते हो। तो चलिए यहां पर ये हो गया हमारा PCl3 के थ्रू। अब PCl5 का रिएक्शन को देख लेते हैं। PX5 मतलब PX5 PCl5 एक ही बात है। सो यहाँ पर PCl5 ही ले लेते हैं। तो आप देखिए यहाँ जरा ध्यान से, या याद कैसे करना है वो इंपॉर्टेंट है। सो आर एच ROH का रिएक्शन अब PCl5 से करवा रहा हूं। सबको समझ में आया? अब देखिए सबसे पहले तो आपकी डिजायर्ड रिजल्ट क्या है, आप जानते हैं यहाँ पर OH हट जाएगा जी और उसकी जगह Cl ले लेगा, तो RCl तो बनेगा ही बनेगा, यस और नो। अब ऐसा नहीं है कि यहां पर क्या करो पांच है तो मैं यहां पांच लगा दूं और पांच RCl बाहर निकाल दूं, सेम चीज काम नहीं करेगी वहां पर। यहां पर इसका कोई लॉजिक नहीं है, बस आपको बेसिकली याद कैसे रखना उसका तरीका बताया। वहां पर भी कैसे करोगे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से इसको देखिए। यहां पर एक बना RCl, देखिए अब यहां पर हाइड्रोजन है वो किस फॉर्म में बाहर निकल सकता है, एक यहां पर तो पांच पांच Cl है ना, तो एक क्लोरीन और इस्तेमाल करके यहां पर HCl बाहर निकलेगा। अब बाकी क्या बच रहा है उसके थ्रू आप वो बाकी प्रोडक्ट बनाओगे, क्या बच रहा है जरा देखो। सो फाइनली यहां पर और क्या बच रहा है, तो आपने आर इस्तेमाल कर लिया, एक Cl इस्तेमाल कर लिया, एक Cl और वहां पे इस्तेमाल कर लिया, तो तीन Cl बच रहे हैं, एक P बच रहा है और एक O बच रहा है। तो यहां पर POCl3 ये गैस होती है जो बाहर निकलेगी। तो देखिए आपका बैलेंस हो गया। इस तरह से आपको इसको याद रखना है। देखिए बहुत आसान है, सबको समझ में आता है। और यहाँ पर X, यहाँ पर Cl कुछ भी हो सकता है, Br I whatever, clear होता है सब लोगों को। तो इस तरह से ये आपको दिखानी है केमिकल रिएक्शन, इनको याद रखना है। इनके बाई प्रोडक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको आपको ध्यान रखना है कि बन क्या रहा है। POCl3 is a gas जो यहाँ पर एज अ प्रोडक्ट यहाँ पर बाहर निकल रही है, बाई प्रोडक्ट यहाँ पर बाहर निकल रही है। और हमारा मेन प्रोडक्ट हमारे पास क्या है, RCl, which is a main product. Clear होता है सब लोगों को। अब लास्ट रिएक्शन ले गया और which is the most suitable reaction, इसको डार्जेंस प्रोसेस भी कहते हैं। क्या कहते हैं, डार्जेंस प्रोसेस, ठीक है, डार्जेंस प्रोसेस। और यहां पर सबसे डार्जेंस प्रोसेस में सबसे प्योर फॉर्म में, सबसे प्योर फॉर्म में आप आरएक्स बनाते हो, स्पेशली आरसीएल सबसे प्योर फॉर्म में बनती है, इसलिए क्योंकि नेमिंग रिएक्शन है तो इंपॉर्टेंट अपने आप ही हो जाती है। और सबसे खास बात, सबसे प्योर फॉर्म में आपके पास आरसीएल बाहर निकलता है, इसलिए ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कैसे, यहां पर जरा ध्यान से इसको देखो, आपको सबसे पहले आरओएच लेना है, उसकी रिएक्शन आपको करानी है SOCl2 से।
अब देखिए यहां पर प्रोडक्ट कैसे कैसे बनेगा, जरा ध्यान से इसको चेक करो। एक तो तय है ना आरसीएल बनेगा, क्योंकि आप तो पढ़ी वो रहे हो, और थाइनिल क्लोराइड से आरसीएल बनेगा, ये तय है, हेलो एल्केन बनती है, ये आप याद कर लीजिए, बहुत ईजी है, देखते ही मालूम पड़ जाना चाहिए। फिर बाकी चीजें क्या निकलेंगी, तो देखो एक सीएल आपने इस्तेमाल कर लिया, एक आर आपने इस्तेमाल कर लिया, अब एक सीएल और बच रहा है, वो एच के साथ क्या करेगा, एचसीएल गैस बनाएगा। So now this is HCl gas, clear होता है। अब बाकी क्या बच रहा है, एक ऑक्सीजन और यहां पर एसओ, क्या बनाएगा, SO2 गैस। अब देखिए यहां जरा ध्यान से देखिए, यहां पर एक तो आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट मिल गया आपको आरसीएल, बाकी जो दोनों हैं वो हैं गैसेस जो उड़ जाएंगी, सही है। तो आपको कुछ सेपरेट मेथड नहीं लगाने पड़ेंगे आरसीएल को प्योर फॉर्म में लाने के लिए, इसीलिए डार्जेंस प्रोसेस सबसे अच्छा प्रोसेस है आरसीएल बनाने का। ये सवाल बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आरसीएल बनाने के लिए सबसे अच्छा प्रोसेस कौन सा है, डार्जेंस प्रोसेस, जिसके अंदर आप SOCl2 का इस्तेमाल करते हैं। ध्यान से उसको देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो दोनों बाई प्रोडक्ट बन रहे हैं वो गैसेस फॉर्म में होते हैं, वो उड़ जाते हैं। क्लियर होता है सब लोगों को। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये प्योर फॉर्म में देता है आपको, सो इसलिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो इसको फटाफट से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया। सो फाइनली गाइज, ये मेरी तरफ से अल्कोहल के थ्रू किस तरह से हम लोग यहाँ पर डील करते हैं आरएक्स बनाने में, वो मैंने आपको बता दिया है। आई होप आप लोगों को सब चीजें समझ में आ गई होंगी। इसका सिंपल तरीका है, आप प्लीज इसको बार बार लिखिए जिससे आपको याद हो जाएगा, ठीक है। सो प्लीज आप इसको ध्यान से लिखते रहिए, नोट्स को प्रॉपर बनाइए, होमवर्क डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है जिसको ध्यान से लिखते रहिए। आप देखिए खुद ही कि यहाँ पर पी ब्लॉक का इस्तेमाल भी हो गया, PCl3, PCl5 इस्तेमाल कर रहे हो ना आप, SOCl2, ये सब चीजें क्या है पी ब्लॉक में आती हैं और पी ब्लॉक में अनअकैडमी पे करवा चुका हूँ। प्लीज आप वहां पे जाके वीडियो लेक्चर्स देखिए और उनके नोट्स मैंने प्रोवाइड करा दिए थे आपको यूट्यूब पे, उसका भी इस्तेमाल करिए और अपनी ये जो चैप्टर है उसको मजबूत करिए। एक लास्ट बात, हेलो एल्केन हेलो एरीन, इस चीज को अगर आपको समझना है तो जीओसी उसका बेसिक पार्ट है। जीओसी के लेक्चर अपलोड कर रहा हूं, हाइड्रोकार्बन भी उसका उसके लिए रिक्वायर्ड रहता है, उसके लेक्चर भी प्रॉपरली अपलोड कर रहा हूं। जो लोग यहाँ जीओसी का लेक्चर अपलोड होकर नहीं देख रहे हैं या फिर हाइड्रोकार्बन के नहीं देख रहे हैं, उनको दिक्कत आएगी। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि आप ये मत सोचिए कि हेलो एल्केन हेलो एरीन का आएगा, मुझे तो वही देखना है। भाई साहब अगर आपने जीओसी नहीं किया, हाइड्रोकार्बन नहीं किया, तो आपको ये चीजों को समझने में भी दिक्कत होगी। सो प्लीज आप बराबर उस पर फोकस करते रहिए। समझ में आता है सबको? सो प्लीज इन वीडियोस को उन बच्चों को शेयर करो जो कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो। Thank you so much guys, thanks a lot.